Vada pav vada pav, जिधर देखो सिर्फ़ और सिर्फ मुझे आजकल vada pav ही दिख रहे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं भी घर पर vada pav का ठेला लगाऊँ, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। और आप लोग कितने रुपए में ये vada pav खाना चाहेंगे मुझसे? वैसे तो मैंने सुना है कि पचास रुपए में बिक रहे हैं। तो आप लोग पूरा वीडियो देखने के बाद ये मुझे ज़रूर से बताइएगा कि आप मेरे बने हुए vada pav का क्या कीमत लगाएंगे और खाना चाहेंगे भी कि नहीं।
तो
बिना ज़्यादा बकबक किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर बेसन ले लिया एक कप और एकदम बारीक वाली महीन बेसन लीजिएगा। हल्दी और नमक ऐड कर देंगे, साथ ही इसमें थोड़ी सी अजवाइन ऐड करेंगे टेस्ट के लिए और डाइजेशन के लिए भी। उसके बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे और पानी डाल डाल के ना इसका मीडियम कंसिस्टेंसी वाला बैटर बना करके तैयार करेंगे। मीडियम कंसिस्टेंसी इसलिए कि बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं चाहिए। बहुत ज़्यादा पतला रख देंगे ना तो जो पाव मतलब बड़े हैं ना उसमें अच्छे से कोटिंग नहीं आएगी, तो वो अच्छा नहीं लगता है देखने में भी और खाने में भी। और बहुत ज़्यादा मोटा रख देंगे तो बहुत ज़्यादा मोटा हो जाएगा बेसन का लेयर। तो अभी मैंने इसे घोल करके साइड में रख दिया है। तब तक के लिए हम इधर क्या करेंगे ना कि हरी चटनी की तैयारी कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक मुट्ठी के करीब हरा धनिया लिया है और साथ ही इसमें ऐड कर देंगे दो लहसुन की कलियाँ और छोटे साइज का अदरक का टुकड़ा। Vada pav में वैसे मीठी चटनी, हरी चटनी, सूखी नारियल की चटनी तीनों ही डलती है, तभी बहुत स्वादिष्ट लगती है। कुछ कुछ एलिमेंट्स हैं बनाने, बट यकीन मानिए बहुत इजी है इसे बनाना।
तो
घर पर ही बनाइए। क्या हुआ अगर आप दिल्ली या फिर मुंबई जा कर के vada pav नहीं खा पा रहे हैं तो, क्योंकि घर में भी बहुत स्वादिष्ट बनती है। कुछ चटनियाँ होती है बनाने के लिए, लेकिन जो अगर आप बड़े बना लेंगे तो फिर कुछ भी नहीं है vada pav बनाने में। तो यहाँ पर देखिए हरी चटनी बन कर के बिल्कुल तैयार हो गई है। अब हम क्या करेंगे, अदरक, मिर्च और लहसुन कूट लेंगे। तो मैंने यहाँ पर दो तीखी वाली हरी मिर्ची ली है और साथ ही दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया, मतलब एक बड़े साइज का अदरक का टुकड़ा लिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर बारह से पंद्रह लहसुन की कलियाँ ऐड की है। Vada pav है ना, उसमें लहसुन का बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप लहसुन अच्छे से नहीं डालेंगे ना तो टेस्ट उतना अच्छा नहीं आएगा। तो इसे मैंने दरदरा सा पीस लिया है, रखते हैं अभी साइड में। और जो मतलब बड़ा है ना उसका मसाला बना करके तैयार करते हैं बटाटा वड़ा का। तो एक चम्मच के लिए मैंने यहाँ पर तेल डाल दिया, उसमें मैंने एक चम्मच राई, आधा चम्मच जीरा और थोड़ी सी हींग ऐड की है। कुछ मसाले वगैरह बिल्कुल नहीं डलते इसमें, बहुत बेसिक सा रहता है बट बहुत टेस्टी लगता है। कड़ी पत्ता ऐड किया है और साथ ही जो अदरक, मिर्च, लहसुन ऐड की मतलब ग्राइंड की थी ना, वो इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा सा इसे भून लेंगे। बहुत ज़्यादा भी नहीं भूनना है, जलाना नहीं आपको, नहीं तो टेस्ट नहीं आएगा। आधा छोटा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर हल्दी ऐड कर दी है, तभी जो मतलब क्या बोलते हैं उसे, हाँ, बड़ा का कलर है ना बहुत ही बढ़िया आएगा। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पाँच से छः उबले हुए आलू, मीडियम साइज़ के ही ये आलू हैं।
और ना आप पहले ही उबाल के रखिएगा आलू, ताकि थोड़े से ठंडे हो जाएं और जो मतलब हमारा आलू है ना बहुत ज़्यादा गीला गीला ना बने। नमक ऐड कर देंगे, खूब सारा बारीक कटा हरा धनिया, उसके बाद नींबू इसमें ऐड कर देंगे। और आप ना एक बार इसे भून करके मिक्स कर लें और थोड़ा सा यहाँ पर टेस्ट करके देख लें। वैसे तो देखिए ये देखने से ही बहुत ज़्यादा चटपटी लग रही है अभी से ही, और बहुत ज़्यादा अच्छी भी बनी थी, यकीन मानिए। यहाँ पर जो हमारा मसाला है बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। तो इसे अभी हमें ठंडा करना है, तो किसी एक प्लेट में निकाल लें और इसे साइड पर रख दें थोड़ा ठंडा होने के लिए। तब तक के लिए मैंने इधर कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें मैंने तेल ऐड किया है। घर की बनी हुई चीज़ें इसलिए मैं ज़्यादा अच्छा बोलती हूँ, ज़्यादा हेल्दी बोलती हूँ ना, क्योंकि आप जो तेल यूज़ करते हैं आपको पता होता है कि आप अच्छा तेल यूज़ कर रहे हैं, ख़राब तेल यूज़ कर रहे हैं, लेकिन मार्केट का आपको बिल्कुल भी कोई आइडिया नहीं होता है, बस खा लेते हैं। जो बेसन है ना उसमें मैंने एक चुटकी सोडा ऐड किया है, खाने वाला सोडा है ये। साथ ही एक चम्मच गरम तेल ऐड कर देंगे और इस तरह से ना यहाँ पर इसकी ना क्या बोलते हैं इसे, बूंदी टाइप के जो चुरमुरे होते हैं ना उस तरह के ये बना करके तैयार कर लेंगे। ये ना पाव के साथ भी सर्व की जाती है, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी लगती है खाने में, बहुत ज़्यादा कुरकुरी हो जाती है vada pav. तो इसे मैंने फ्राई कर लिया, एकदम कुरकुरी होने तक फ्राई कीजिएगा। और इसी से हम जो लहसुन वाली चटनी है ना, सूखी चटनी, इसी से भी बनाएंगे। तो अब जो बड़े हैं ना वो हम तल करके तैयार करेंगे। तो एक मीडियम नींबू साइज़, नींबू से थोड़ा बड़े साइज़ का आप यहाँ पर बॉल्स बना करके तैयार करें। बेसन में अच्छे से कोट करें, उसके बाद आप इसे यहाँ पर इस तरह से फ्राई कर लें। एक बार में आप पाँच, छः, सात जितने मर्जी हो आप फ्राई कर सकते हैं, जिस अकॉर्डिंग आपने तेल ऐड किया है। तो यहाँ पर जो हमारे बड़े हैं ना एकदम अच्छे से सुनहरे कलर के हो गए हैं, तो मैंने इसे यहाँ पर निकाल लिया है। अभी हम दूसरा बैच भी फ्राई कर लेंगे। जितने बड़े आपको एक बार में तलने हो आप तल लें, अगर आपको दूसरा थोड़ा बाद में खाना हो तो आप बाद में इसे तलें। तो देखिए यहाँ पर जो हमारे बड़े हैं ना वो बन करके तैयार हो गए हैं। अब हम चलते हैं मिर्ची और लहसुन फ्राई करने के लिए। ये जो हरी वाली मिर्ची है ना वो पाव के साथ ही सर्व की जाती है और लहसुन तो हम चटनी में यूज़ करेंगे। जब भी मिर्ची फ्राई करें, लहसुन फ्राई करें ना, तो उसे आप थोड़ा सा मतलब स्लिट कर लें, नहीं तो ये जो तेल है ना उसमें उड़ने लगता बहुत ज़्यादा। लहसुन को मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कूट दिया है क्योंकि लहसुन भी फूटती है तेल में जाने के बाद। तो दोनों ही चीज़ें आप थोड़ा सा काट लें या फिर मतलब तोड़ लें, जो भी मन हो आपको। तो यहाँ पर मिर्च और लहसुन को मैंने फ्राई कर लिया है। मिर्च में मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक ऐड कर रही हूँ, आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा और चाट मसाला वगैरह भी ऐड कर सकते हैं टेस्ट बढ़ाने के लिए।
अब सूखी वाली चटपटी जो नारियल की चटनी होती है ना, वो पाव के साथ दी जाती है, वही मैं यहाँ पर बना रही हूँ। तो बहुत तरीके से बनती है ये, बट ये जो है ना बहुत स्वादिष्ट लगती है, मुझे बहुत अच्छी लगती है। नारियल ऐड किया मैंने, सूखा वाला खोपरा, एक चम्मच के करीब तिल ऐड किया और दो कश्मीरी लाल मिर्च। इससे कलर बहुत बढ़िया आता है, तीखा नहीं होता ज़्यादा। जो लहसुन हमने फ्राई करके रखी थी ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। और जो बेसन वाले हमने चुरमुरे जैसे क्या बोलते हैं इसे, वो बनाया था, वो भी इसमें ऐड कर देंगे। आधा ऐड किया है मैंने, नमक और लाल मिर्ची ऐड कर देंगे और इसे एकदम ग्राइंड कर लेंगे। हल्की सी दरदरी रहती है, कोर्सी ग्राइंड होती है और एकदम टेस्ट है ना एकदम अल्टीमेट आता है। मुझे तो जो लगता है ना कि पाव में, vada pav में टेस्ट है ना, इसी लहसुन की चटनी की वजह से आता है। घर में आप बनाएंगे ना तो अपने अकॉर्डिंग आप चटनियाँ ऐड करेंगे, जिससे टेस्ट बहुत बढ़ता है। बाहर में तो मैंने देखा सिर्फ छिड़क देते हैं थोड़ा-थोड़ा नाम का, क्या ही टेस्ट आता होगा मुझे नहीं पता। तो देखिए यहाँ पर सारे एलिमेंट्स बन कर के तैयार हो गए हैं और यकीन मानिए इतना बनाने में मुझे ना आधा घंटा लगे हैं। देखने में लगते हैं एलिमेंट्स, लेकिन बहुत कम टाइम टेकिंग होते हैं। अब सर्व कर लेते हैं vada pav, देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। तो पाव ले लिए मैंने एकदम सॉफ्ट वाले, उसमें मैंने लाल चटनी, हरी चटनी और ये सूखी नारियल की चटनी ऐड की है। और ये जो नारियल की चटनी है ना, मैंने थोड़ी सी ज़्यादा ही ऐड की क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। यहाँ पर बड़ा रखा है, मिर्ची रखी है और वो क्रिस्पी वाले बेसन की भजिया बनाई थी ना, वो भी रखी है तैयार। यहाँ पर बहुत ज़्यादा टेस्टी vada pav ट्राई कीजिएगा ना तो मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो ना तो प्लीज़ इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि जो लोग घर बैठे vada pav देख रहे हैं, खा नहीं पा रहे हैं, वो एटलीस्ट बना तो सकें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक भी कीजिएगा।